नमस्कार दोस्तों आज हम SSB की जानि की सास्तर सीमा बल में जो वेकेंसी आई हुई है जिसमें male and female दोनों अपलाई कर सकते हैं उसके लिए online farm जो है वो fill करेंगे step by step अवेधन करेंगे step by step तो आप समझ लीजिए आपने कैसे apply करना है घर बैटे हुए तो इस वीडियो को complete देखते रहिएगा कुछ चीजे जो आपको जानना बहुत जरूरी है वो मैं थोड़ा सा आपको इस वीडियो में guide कर देता हूँ लेकिन अगर आप पूरी guidance चाते हो जिसमें आपको full detail हिंदी में मिल जाए तो आप लोग visit करो हमारी official website .in के इस page पे इसका link आपको पहले comment और video की description में मिल जाएगा आप जैसे इस link पे क्लिक करते हो इस page पे आपको सारी information मिल जाएगी और ये video भी मिल जाएगी जिसमें मैंने पूरी जानकरी बता हुई है ठीक है तो चलो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे guide कर देता हूँ देखो अगर आप इसके लिए apply करना चाहते हो तो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टैनोग्राफफर हेड कॉंस्टेबल मिनिस्ट्रल ये जो वकेंसियां है इसमें 12 पास लोग apply कर सकते हैं कोई percentage नहीं मांगी हुई simple normal चाहे आप commerce arts किसी से भी है apply कर सकते हो लेकिन अग अगर बाकी सभी पोस्टों की बात करें तो उसमें 10 प्लस 2 यानि कि आपकी बारवी विद साइंस होना बहुत ज़रूरी है जिसमें डिपलोमा भी कुछ मांगा हुआ है trade से related जिस पोस्ट के लिए apply करोगे उस पोस्ट से related आपके पस डिपलोमा होना चाहिए और experience भी मांग तो बाकी सभी पोस्टों के लिए 12 पास apply नहीं कर पाएंगे अगर आप 12 पास हो तो assistant, sub inspector, tenographer, head constable, minister के लिए apply कर लेना age limit की बात करें तो sub inspector, tenographer, head constable के लिए 18 साल से 25 साल SCST हो तो 5 साल की चूट है OBC हो तो 3 साल की चूट है 21 साल से लेके 30 साल तक SI staff nurse female की पोस्ट है 20 साल से लेके 30 साल तक बाकी सभी पोस्ट है इसमें जो आपको पोस्टे मिल रही है वो कौन-कौन सी है SI staff nurse female, SI farmist है, operation theater technician है, dental technician है, radiographer है, stenographer है, head constable minister है तो भाई बाकी जानकारी के लिए, selection कैसे होगी, आपका return में क्या आएगा, marks कितने होंगे, और कितना cut-up जाएगा, वो अगर आप देखना चाहते हो तो भाई आप ये video देख लो, link आपको video के description में मैंने दे दिया है, description में ये video दे दूँगा, या फिर आप विजट करते ह तो हमारे YouTube चैनल समझ आया क्या पे, तो आपको ये video यहाँ पे मिल जाएगी, playlist के अंदर government job का option है, वहाँ पे चले जाना, तो वहाँ से आप देख सकते हो, channel को by subscribe कर लेना, अगर आपने अभी तक नहीं किया, ये बिल्कुल free है, bell icon दबा लेना, इस से आपको message आना start हो कैसे यहाँ पे click करते हो ना, तो दोस्तो सीधा ही apply का आपको option है, कहीं आगे पुछे जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरी duty है, आपको ये भी सिखाना कि Google से आप कैसे apply कर सकते हो, तो देखो Google में आपको थोड़ी problem आ जाएगी, कैसे मैं बताता हूँ, आप simple SSB सर्च क करने के बाद आपके सामने दो websites open होगी, कौन कौन सी open होगी, एक होगी SSB.nick.in, एक होगी सासर सीमा बल, तो आपने दूसरी वाली जो .government.in है, जिस पे click करना है, देखना कितना लंबा procedure है, यहाँ पे किया, उसके बाद advertisement पे click करना है, और उसके बाद apply online पे click करना है, और आपको PDF खुलेगी, और उसके बाद फिर जाके आपको यहाँ पे click करना है, तो सबसे best option क्या है, जो आपको comment में link दिया गया है, उसके click करो, और यहाँ से track apply करो, मेरी कोशिश यहीं है, कि जो असान रास्ता है, वो आपको बताओ, तो असान रास्ता आपके सामने है, जो आ 9-9-2018, इसकी last date है, चलिए, यहाँ पे मैंने किया, उसके बाद दिखो हमें register करना है, तो register पे click करेंगे, क्योंकि हमारी registration पहले नहीं हुई है, चलो यह मैंने register पे click किया, जैसे आप यहाँ पे click करते हो, दोस्तों उसके बाद यह आप से पूछता है, यहाँ पे पूरी detail, चलो मैंने इसको zoom कर दिया है, तो आप लोग यहाँ पे select करेंगे, कि आप कोन सी post के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो head concern minister के लिए, उसके बाद मुझ से यह नाम पूछ रहा है, तो आपने बड़े अक्ष्रों में नाम देना, यह आलरड़ी बड़े अक्ष्रों में ही लेग पूछ रहा है, तो चलो हम यहाँ से डेटा बर्थ जो है, वो select कर लेते हैं, आओ, यह हो गई मेरी डेटा बर्थ, एक तरीक ठीक है, और उसके बाद दोस्तों यह mail हो गया, nationality मेरी कौन सी है, इंडियन है, और religion कौन सा है, मेरा हिंदू है, marital status क्या है, मैं unmarried हूँ, और मत आपकी कोई है, तो बता देना, मेरी SC है, मैंने बता दिया, उसके बाद आपको सब को यहाँ पर नो ही लगाना है, अचली इसमें पूछा है, कि आप कोई, पहली में पूछा हूँ है, कि आप क्या गरिवाल कुम्नान स्पोर्खा, डोगरा, मराठा हो, अगर हो तो yes, उसके इसके बाद identity card, मैंने school का ले लिया, देखो अगर आप voter card लेते हो, तो voter ID card number दे देना, अगर pen card देते हो, तो pen card number, passport, तो passport number, driving license, तो driving license number दे देना, तो मैंने लिया है, university college ID card, तो यह मैंने दे दिया, 12345, उसके बाद identification mark पूछ रहे हैं, तो identification marks जो है, यह landmark भी हो सकता है, और आ mall or neck मैंने दे दिया, mobile number मैंने यह दे दिया, email address पूछ रहे हैं, तो चलो, mail test 12345, देखो बड़ी बार हम भी गलती कर देते हैं, तो आप थोड़ा सा इसका देख लेना, हो सकता है, मेरे को गलती हो गई हो, mall or neck नहीं आना हो, या near landmark कोई देना हो हमने, तो चलो, उसके बाद य चेके board दूँगा, क्योंकि इन्होंने slash डाला है, तो एक चीज़ आप दे सकते हो, या फिर आप अपने सारा देना, तो सारा भी दे सकते हो, तो 2010 में मैंने पास की, और 12 भी मैंने जो थी, वो चेके board से, जमुएन कश्मीर बोर से की, और यह मैंने 12 में पास की, और roll number आ गय तो यह 2010 में हुआ था, बस उसके बाद मैं ऐसे ही ले लेता हूँ, और उसके बाद यह रहा, चलो, 2010 और यह एक तारीक, यह हो गया, subject पूछ रहा है, तो भाई यहाँ पे दे दो, Hindi, English थी मेरी, जो आपके होंगे, वो आप दोगे, SST है, और उसके बाद science है, marks कितने आये थे, total percentage कितनी थी, तो वो मैंने यहाँ पे दे दी, और जो मैंने 12 की, वो मैंने commerce में की है, तो मैंने 60% यहाँ पे दे दिया, और उसके बाद next कर दिया, तो यह option मैंने select नहीं किया था, चलो, 10 प्लस 2 का यह कहते है, क्या बोला इन्होंने, कहते है, date of certificate issue passing, यह date at least one year after medication, कुछ गलती हो गई क्या, अच्छा, यह गलती हो गई, यहाँ पे 2010 नहीं आएगा, यहाँ पे 2012 आएगा, चलो, ठीक है, चलो, यह next, तो यह हो गई, उसके बाद मुझे password रखना है, तो password जो है, आप कुछ भी रख सकते हो, अब मैं बताता हूँ कैसे रखना है आपने password, एक मिनिट, इस तरह से आप कुछ भी रख सकते हो, ठीक है, तो यह आपको दिख रहा होगा, मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे, दिख रहा है न, ऐसे आप रख सकते हो, किसी का नाम, दोस्त, जिसका भी रखना, आपना पीछे जो हमने वो मोलान नेक लिखाना वो बिल्कुल सही था, लैंडमार्क अब यहाँ पे आ जाएगा, मतलब अड्रेस के लिए यहाँ पे पूछने, तो विलेज टाउन मेरा जम्मू है, पोस्ट आफिस मेरा गंगयाल पड़ता है, और तसील मेरी जम्मू है, पूली स् पा सेम अड्रêtes पे नहीं रहे हो अभी, तो नो कर देना, पर्मानेंट अड्रेस वह होता है, जहाँ पे आपका अपना गर है, कम्मूनिकेशन अड्रेस, कॉर्स्पॉंडन देस अड्रेस वह होता है, जहाँ पी यह आपको कॉंटेक्ट कर सकें, कहीं भी आ आप रह रहे हो, तो यह आपको चिठी वेजें, फोन करें, वो अड्रेस क्या है, वो होता है, कॉर्सपोंस अड्रेस, तो आप समझ गे होंगे, चलिए, मैंने येस कर दिया, और मेरा आटोमेटिक फिल हो गया, उसके बाद आप लोगों को यहां पे नो, नो ही करना है, ठीक है, कुछ नहीं कर हो गया, और उसके बाद मैंने प्रोसीड कर दिया, चलो, कुछ हो गया, अब देखते हैं, आगे मुझे क्या option आ रहा है, सब्मिट अप्लिकेशन, बस, तो दोस्तों, फीस जो होगी, वो आप अपने डैबिट काड जानी की, जो ATM काड है, उससे अगर कोई करना चाहे, तो क कर सकता है, टेक नहीं लगाया मैंने, यह सब्मिट अप्लिकेशन, और, ओके, यह पूछ रहा था, कि मतलब आपने वेरिफाइक कर लिया, तो भाई, प्लीस नोट डाउन रेजिस्टेशन नंबर, यह मेरा रेजिस्टेशन नंबर है, इसको मैं नोट करके अपने पास रख लेता हूँ, अब मुझे करनी है, यहाँ पर फोटोग्राफ अप्लोड, तो देखो, इन्होंने बताया है, कौन सी फोटो चलेगी, मतलब इतनी इतनी फोटो लेनी है, इससे बड़ी मत लेना, यह ज्यादा बड़ी ले लोगे, तो इसका ध्यान रखना, इतनी इतनी फोट से बड़ी नहीं होनी चाहिए, तो चलो, यहाँ पर मैं फोटो उठा ले, देखो, मैं तो कोई भी अप्लोड करके आपको दिखा दूँगा, लेकिन आप लोगोंने बिल्कुल सही फोटो जो है, तो चलो, यह मेरे पास 12KB की फोटो है, इसको मैं अप्लोड करने की करता हूँ, चलो, यह हो गई, और उसके बाद मैं अब इसे, तो आप देख सकते हो, यह मैंने गलत फोटो अप्लोड किया हूँ, क्योंकि मेरी फार्म जो है, वो गलत है, तो इसलिए आपने जो साइज है फोटो का यहां तक रखना, और यह मैंने ऐसे अप्लोड करती कोई रख लेता हूँ, ठीक है, तो फिलाल क्या अभी मेरी रेजिस्रिशन हो चुकी है या नहीं हो चुकी, वो मुझे भी नहीं बता है, ठीक है, तो यह अभी मैं देख लेता हूँ, मेरा फार्म सब्मिट है या नहीं है, तो फिलाल यह बता तो रहा है, लेकिन मैं एक बार इस एच जी ठीक है तो यह हो गया और यह मैं लॉग इन करता हूँ आ भाई मैंने इस पोस्ट के लिए एपलाई किया हुआ है तो इसका मतलब यह है कि मेरा फॉर्म सब्मिट हो चुका है तो इस तरह से आप फॉर्म सब्मिट कर लीजिए जिन्होंने पीस पे करनी है वह अपने कर सकते हैं तो दोस्तों यहीं थी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी और आपने आज कुछ सिखा है तो प्लीज वीडियो को शेर कीजिए और किसी और को भी सिखाईए और बनिये हमारे बारत की सेवा का हिस्सा क्योंकि आप भी जब शेर करते हो तो आप एक बारतिय की हैल्क कर रहे हो जो देश की सेवा के लिए जाना चाहता है तो भाई ज़रूर वीडियो को शेर करें और लाइफ करें बाकि मिलता हूँ आपके साथ नेक्श वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखी इंस्टाग्राम पर फालो कीजी लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा समझ आया क्या